मुंबई इंडियन्स में जब से कप्तानी को लेकर भूचाल आया है तब से कैप्टेंसी को लेकर काफी बाते चल रहे हैं कौन कैप्टेन बनेगा, कौन नहीं बनेगा, कौन क्या करेगा, कौन ये करेगा, बहुत सी तरह की बाते से में चल रहे हैं रोईट शर्मा और हार्दिक पंडिया को लेकर तो सोशल मीडिया ख़बरों जो भरा पड़ा है। लेकिन हमको ये बात भी ध्यान रखनी होगी कि IPL के लावा ये दोनों इंडियन ग्रिकेट टीम के लिए भी खेलते हैं। अब इंडियन ग्रिकेट टीम आईपिल के तुरंत से फुल स्टॉप लगा तो ये बोला कि वह ये रोही T20 में कप्तानी करने वाला है और हार्दिक पंडिया वाइस केप्टेंसी करेगा। क्योंकि एक बहुत बड़ा कन्फूजन था जो कि दूर करना जरूरी था। वर्ल्ड कप 2023 के खत्म होने के बाद से ही भारती मैच की पहली जो शान थी तब BCCI के सचेफ जैशा ने दे दिया। राजकुट टेस्ट के पहले कारिक्रम में BCCI के सचेफ जैशा ने T20 वर्ल्ड कप में भारती टीम के कप्तानी पर उट रहा है सवालों को खत्म कर दिया। एक प्रोग्राम जिसमें की तमाम क्रिकेटर्स मौझूद थे उसमें जैशा ने कहा कि उन्हें पूरी उमीद है कि भारती टीम रोहिश शर्मा के कप्तानी में T20 वर्ल्ड कप 2024 जीतेगी। शा के इस बयान से बातसाफ हो चुकी है कि T20 वर्ल्ड कप में टीम इंडिया के कप्तानी रोहिश शर्मा ही करेंगे ना कि हार्द नहीं करना चाहिए। शा के इस बयान के बाद में कप्तानी पर उठ रहे सभी सवाल खत्म हो चुके हैं। हार्दिक के साथ दरसल इंजरी की समस्य उनके करियर के शुरुआत सही है। वर्ल्ड कप 2023 के दौरान भी बंगलदेश के खिलाफ मैच में उनको चोट लगी थी और इस बारे में खिलाडियों को चेतावनी देते हुए कहा कि सभी contracted players को phone पर बता दिया गया है और मैं उनको लिखने भी वाला हूँ कि अगर selectors, coach या फिर captain चाहते हैं कि आप red ball cricket खेलें तो आपको खेलना होगा। रखने नहीं चलेंगे। और यहां तक कि शान किशन का सवाल है वो young cricket है मैं उसके बारे में विशेश रूप से यह नहीं कह रहा हूँ क्योंकि यह सभी खिलाडियों पर समान रूप से लागू हो रहा है। इसके अलावा उन्होंने सक्त action लेने की बात करते हुए अपने बयान के कहा कि हर किसी को खेलना होगा वरना जो selection committee के हैं उन्होंने मुझे अपने suggestions दिये हैं और मैं उनका खुली चूट दे रहा हूँ कि यह अपने फैसले पूरी इंडिबेंडेंसी के साथ ले सकते हैं इंग्लेंड के खिलाव test series के दौरान राहूल द्रविड एक press conference का हिस्सा बने थे जिसमें उन्होंने कहा था कि इशान क को अगर टीम में शामिल होना है तो उसके लिए उनको रंजी ट्रॉफिय खेलना होगा और सब सीधी सी बात से अपने form को और अपनी availability को सपस करना होगा लेकिन इशान ने उनकी बात मानी नहीं वे अब तक घरेल ट्रिकेट टीम जारकंड के लिए नहीं खेले इसके बाद क जारकंड के लिए आखरी मुकाबले में शामिल होना ये चाहते भी है या नहीं कुछ दिन पहले वो हर्दिक और कुनाल के साथ में IPL के लिए तैयारी करते हो दिखाई दिया थी क्या गहना है आप लोग है कमेंट करके जबर बताएएगा मेरे सुनियों के लाओत नहीं जाये हैं जाये भारत